Hello everyone, welcome to JK civil services. जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हमारी एमसीक्यू सीरीज़ चल रही है वीएलडब्ल्यू के रीजनिंग के रिलेटेड। हम लोग ऑलरेडी इस पे एक लेक्चर कर चुके हैं और इस लेक्चर में हम लोग DIRECTION SENSE करेंगे, VENN DIAGRAM करेंगे एंड WORD BUILDING करेंगे। देखिए, लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपको वीएलडब्ल्यू का कंप्लीट कोर्स चाहिए तो उस कंप्लीट कोर्स में आपको क्या-क्या मिलेगा। Videos, notes and test. Complete videos, complete notes and complete test आपको उस कंप्लीट कोर्स में मिलेगा। और वो कोर्स आपको कहाँ से मिल सकता है, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे आपको एक लिंक प्रोवाइड किया जाएगा, उस लिंक के थ्रू आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आप देखिए ये जो टॉपिक्स हैं, अगर मैं DIRECTION SENSE की बात करूँ तो ये एज सच आपके सिलेबस में डायरेक्टली मेंशन नहीं किया गया है, बट ये बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स आपके सिलेबस में मेंशन किए गए हैं जिनके अंडर आपको DIRECTION SENSE के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। उसके बाद है VENN DIAGRAM, ये हम करेंगे, और WORD BUILDING जो है वो भी हम करेंगे। चलिए without any further delay lecture आज का शुरू करते हैं। अब देखिए जो आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं इसमें से अब देखिए वर्ड, WORD BUILDING आता कैसे, ये है WORD BUILDING के क्वेश्चन। ओके, WORD BUILDING कैसे आता है, आपको एक वर्ड दिया होगा, नीचे आपको चार ऑप्शंस दिए गए होंगे, आपको ऊपर क्वेश्चन पूछा गया होगा कि बताइए इन चार वर्ड्स में से कौन सा ऐसा वर्ड है जो फॉर्म नहीं हो सकता इस वर्ड में से। ओके, इस वर्ड की मदद से कौन सा ऐसा वर्ड है जो इन चार वर्ड्स में से नहीं फॉर्म हो सकता, नहीं फ्रेम हो सकता। एक टाइप का क्वेश्चन तो ये आता है। दूसरे टाइप का क्वेश्चन ये आता है कि जो भी आपको गिवन वर्ड दिया गया है उसमें से कौन सा ऐसा वर्ड है, उसकी मदद से कौन सा ऐसा वर्ड है जो इन चारों में से, जो इन चारों में से बनाया जा सकता है। अब यहाँ पे देखिए हमारा क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि ये एक दिया हुआ है हम लोगों को वर्ड और फिर हम लोगों को चार वर्ड्स दिए गए हैं, हमें एक ऐसा वर्ड बताना है जो इसमें से नहीं बनाया जा सकता। बाकी तीन बनाए जा सकते हैं, एक जो है वो नहीं बनाया जा सकता, तो उस एक को हमें ढूंढना है। ठीक है, चलिए देखते हैं। अब, अब देखिए रेस्पॉन्ड अगर मैं देखूं तो R E S P O N D, respond तो बन रहा है। करेक्ट अगर मैं देखूं C O R R E E C T, और एक सी जो है वो मेरे पास यहाँ पे दो सी है जबकि कॉरेस्पॉन्डेंट में एक ही सी है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा क्योंकि ये वर्ड जो है वो नहीं बन सकता, इसमें डबल सी आ रहा है और कॉरेस्पॉन्डेंट में मुझे एक सिंगल सी गिवन है, तो बाकी दो ऑप्शंस मुझे चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि मुझे आंसर मिल गया है, ए जो है वो इसका आंसर रहेगा। चलिए सेकंड पार्ट देख लेते हैं, सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, कॉन्सेंट्रेट। कॉन्सेंट्रेट में ऐसा आपको बताना है जो नहीं बनाया जा सकता है। ज़रा कंसर्न देख लेते हैं एक बार, C O N C E R N, concern, तो C O N C E R N, concern एक ऐसा वर्ड है जो बन रहा है। ठीक है, रीज़न देख लेते हैं।
R E A S O N, तो एस तो एस तो यहाँ पे है लेकिन कॉन्सेंट्रेट में एस मिसिंग है, तो ये वाला वर्ड जो है वो कम्प्लीटली इस वर्ड से मैच नहीं कर रहा है, उसके जो अल्फ़ाबेट्स है वो इस अल्फ़ाबेट इस वर्ड से नहीं निकल रहे हैं क्योंकि इसमें एस भी है जो कि इस बिल्कुल वर्ड में है ही नहीं, तो हमारा बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके, अब देखिए लिबरेशनिस्ट, लिबरेशन लिबरेशनिस्ट वर्ड दिया हुआ है और बिटर्न, लिबरल, सीरियल एंड रिलेशन एक वर्ड दिया हुआ है और इसमें से हमें क्या करना है, हम लोगों को बताना है कि कौन सा ऐसा वर्ड है जो नहीं बनाया जा सकता। अब देखिए लिबरल की अगर मैं बात करूं, लिबरल में दो एल है जबकि लिबरेशनिस्ट में एक ही एल है, तो कंप्लीटली इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपका लिबरल हो जाएगा क्योंकि लिबरल ऐसा वर्ड है जो नहीं बना सकते लिबरेशनिस्ट वर्ड की मदद से, क्योंकि लिबरल में दो बार एल आता है। ठीक है, एक एल तो हमने ले लिया लिबरेशनिस्ट से, दूसरा एल कहाँ से लाएंगे, तो इसलिए सी ऑप्शन जो है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर आप चेक करेंगे तो सीरियल, रिलेशन, बिटर्न, ये सारे जो वर्ड्स हैं ये आप इस वर्ड से नहीं बना, ये आप इस वर्ड से बना सकते हैं, सिर्फ एक ये वर्ड है जो नहीं बना सकते और इसी वर्ड को हमें फाइंड करना था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चनेयर पे। क्वेश्चनेयर, अब देखिए इसको एक बार हम देख लेते हैं। क्वेस्टर बना सकते हैं, Q U E S T O R बिल्कुल बना सकते हैं। क्या क्वीनेट बना सकते हैं, क्या क्यू बना सकते हैं, Q Q U E Q नहीं बना सकते। ठीक है, क्यू हम नहीं बना सकते क्योंकि क्यू में दो यू है जबकि क्वेश्चनेयर में एक ही यू है, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। लेकिन चलिए एक बार क्वीनेट और क्वेरीज को भी देख लेते हैं। Q U I N A T E, quinate भी बना सकते हैं, क्वेस्टर भी बना सकते थे, क्वेरीज बना सकते हैं, Q U E R I E S, queries भी बना सकते हैं। तो एक क्यू जो है वो एक ऐसा वर्ड है जो हम नहीं बना सकते हैं और हम हमें क्वेश्चन कहता है कि जो नहीं बना सकते हैं वर्ड उसको आप टिक करिए, तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब आपको दिया है सिग्निफिकेंट वर्ड, ठीक है, और आपको बताना है कि कौन सा इसमें से फ्रेम नहीं हो सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप देख लीजिए नेसेंट देख लीजिए आप। ठीक है, अब देखिए N A S सी, ई मैं कहाँ से लाऊं, ई तो है ही नहीं यहाँ पे, तो नेसेंट में ई है जबकि इनसिग्निफिकेंट में ई मिसिंग है। तो ये एक वर्ड है जो मैं इनसिग्निफिकेंट से नहीं बना सकती हूँ, क्योंकि एन तो निकल रहा है इनसिग्निफिकेंट वर्ड से, ए भी निकल रहा है, अ, उसके बाद एस भी निकल रहा है, ई भी निकल रहा है, एन भी निकल रहा है, टी भी निकल रहा है, लेकिन सॉरी एस सी भी निकल रहा है, सी भी निकल रहा है, लेकिन ई नहीं निकल रहा। एक सेकेंड फिर से बता देती हूँ। देखिए नेसेंट वर्ड ऐसा है जहाँ से एन जो मैं है वो तो यहाँ से ले सकती हूँ, ए जो है वो भी मैं यहाँ से ले सकती हूँ, एस जो है वो भी मैं यहाँ से ले सकती हूँ, सी जो है वो भी मैं यहाँ से ले सकती हूँ, एन वो भी मैं यहाँ से ले सकती हूँ और टी वो भी मैं यहाँ से ले सकती हूँ, लेकिन ई जो है वो मैं यहाँ से नहीं ले सकती। तो आपका डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो वैसे ही जो है लाइक वाइज आपको सिक्स क्वेश्चन, सेवेंथ क्वेश्चन, मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए दिए हुए हैं ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें। ओके, अभी देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस हैं तो आप देख लेना। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम चलते हैं। अब जो हमारा टॉपिक शुरू होगा, I hope ये वाला टॉपिक आपको समझ आ गया होगा। अब जो हमारा टॉपिक शुरू होगा वो होगा DIRECTION SENSE का। ओके, DIRECTION SENSE में आपको क्या गिवन होता है, देखिए DIRECTION SENSE में आपको east, west, north, south, north east, south east, south west, north west, ये सारी डायरेक्शंस जब पता होंगी तो फिर आपको क्वेश्चन करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो ये सारी डायरेक्शंस जो है ये आपके क्वेश्चंस में अप्लाई होंगे। चलिए देखते हैं कैसे। अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को क्या गिवन है। फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है y is to the east of x, ठीक है, which is to the north of z। कह रहा है कि y जो है वो x के ईस्ट में है, ईस्ट में, ओके, ईस्ट ऑफ x, तो y x के ईस्ट में है, विच यानी कि विच किसके लिए यूज़ किया गया है, x के लिए, which is to the north of z, which यानी कि x जो है वो z के नॉर्थ में है। ठीक है, तो z के नॉर्थ में x हो गया, x के ईस्ट में y हो गया, यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया। अब देखिए if P is to the south of z, अगर P जो है वो z के साउथ में है, यानी कि एक सेकेंड यहाँ पे बना लेती हूँ, x के ईस्ट में y है और x के साउथ में यानी कि z के नॉर्थ में x है, z के साउथ में P है। ठीक है, एक बार फिर से बता देती हूँ। देखिए y is to the east of x, ठीक, y is to the east of x, उसके बाद which is to the north of z, which यानी कि x is to the north of z, z के नॉर्थ में है। Okay, if P is to the south of z, अगर P जो है वो z के साउथ में है, अगर P जो है वो z के साउथ में है, then P is in which direction with respect to y। ठीक, तो तो P जो है वो किस डायरेक्शन में है with respect to Y, Y के किस डायरेक्शन में P है, ठीक है। तो अब अगर आप ऐसे करेंगे, देखिए इसमें ऑप्शंस क्या क्या दिए गए हैं आपको, नॉर्थ और साउथ वेस्ट, साउथ ईस्ट और हाँ जी, अब देखिए ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, लेकिन P जो है वो यहाँ पे है, that means south. एक सेकेंड, यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत आ रही है मेरे को, यहाँ पे जगह थोड़ी कम है। देखिए यहाँ पे हमारा एक्स था, यहाँ पे हमारा जेड था, यहाँ पे हमारा पी था, यहाँ पे हमारा वाई था। तो अब देखिए ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये इसका नॉर्थ हो गया, ये इसका साउथ हो गया, इसका ईस्ट हो गया, ये इसका वेस्ट हो गया, ठीक है। तो P कौन सी डायरेक्शन में है, P जो है वो Y के कौन सी डायरेक्शन में है, ये Y का नॉर्थ है, ये Y का ईस्ट है, ये Y का वेस्ट है, ये Y का साउथ है, और यहाँ पे Y का क्या है, साउथ वेस्ट, ठीक है। तो यानी कि P जो है वो Y के साउथ वेस्ट में है, ठीक। तो P जो है वो Y के साउथ वेस्ट में है, साउथ वेस्ट आपका इसका आंसर हो जाएगा। तो ये वाला B वाला ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। चलिए एक बार इसका आंसर भी दिया हुआ है, वो भी आपको दिखा देते हैं। देखिए X जो है उसके ईस्ट में है Y, ठीक है, और Z जो X जो है वो Z के नॉर्थ में है, नॉर्थ में है, और Z के साउथ में क्या है, P है, ठीक है। तो अब बताइए P जो है वो Y के कौन सी डायरेक्शन में है, ये Y का नॉर्थ है, ये Y का साउथ है, ये Y का ईस्ट है, ये Y का वेस्ट है। तो यानी कि साउथ वेस्ट ये हो गया, और P जो है वो क्या है, वो Y के साउथ वेस्ट में है, ठीक। तो साउथ वेस्ट आपका इसका आंसर रहेगा। I hope clear हो गया होगा। अब देखिए, अब देखिए, अब क्वेश्चन क्या दिया है, if north east becomes south. देखिए सबसे पहले ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, एंड, uh, ये हो गया नॉर्थ वेस्ट। तो क्या बोल रहा है, if north east becomes south, ये नॉर्थ ईस्ट की जगह क्या आ गया है, ये बन गया है साउथ, ठीक है।
North west becomes east, north west क्या बन गया है, ईस्ट। तो अब देखिए आप कैसे करेंगे, ईस्ट, ईस्ट के ऑपोजिट में क्या होता है, वेस्ट, साउथ के ऑपोजिट में क्या होता है, नॉर्थ। तो that means east west north और साउथ। तो बोल रहा है what will be south, south क्या बनेगा अब। तो ये हो गया हमारा नॉ, ये हमारा क्या था, अब देखिए ये बन गया, ये एक्चुअली में ये क्या था, नॉर्थ, लेकिन ये अब साउथ ईस्ट हो गया है। नॉर्थ हमारा साउथ ईस्ट हो गया है और साउथ, ये साउथ था लेकिन अब ये क्या बनेगा, वेस्ट नॉर्थ, नॉर्थ वेस्ट बनेगा ये, ठीक है, ये बनेगा आपका नॉर्थ वेस्ट। I hope समझ आ रहा होगा। तो ये आपका नॉर्थ वेस्ट बनेगा, इसमें आपका बी आंसर जो है वो करेक्ट रहेगा। एक बार मैं फिर से बता देती हूँ आपको। देखिए ये होता है ईस्ट, ये होता है वेस्ट, ये होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ। ये आपका होता है नॉर्थ ईस्ट, ये आपका होता है नॉर्थ वेस्ट। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि नॉर्थ ईस्ट जो है वो साउथ बन रहा है, ठीक है, यानी कि नॉर्थ ईस्ट जो है वो साउथ बन रहा है और नॉर्थ वेस्ट जो है वो ईस्ट बन रहा है। नॉर्थ वेस्ट ये था पहले, ये था, तो ये क्या बन रहा है आपका, ये बन रहा है आपका ईस्ट। अब ये अगर ईस्ट हो गया तो ये क्या बनेगा, वेस्ट। ये अगर साउथ हो गया तो ये क्या बनेगा, नॉर्थ, ठीक। तो ओरिजिनली ये क्या था, नॉर्थ, और ये क्या था, साउथ। लेकिन अब ये क्या हो गया है, अब ये हो गया है, अब ये हो गया है साउथ ईस्ट, नॉर्थ बन गया है साउथ ईस्ट, और साउथ क्या बन गया है हमारा, साउथ बन गया नॉर्थ वेस्ट या वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट बन गया है। तो साउथ आपका बन गया है नॉर्थ वेस्ट, तो नॉर्थ वेस्ट आपका करेक्ट रहेगा इस ऑप्शन का, इस क्वेश्चन का ऑप्शन, ठीक। I hope समझ आ रहा होगा। अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, Ramesh is facing north, Ramesh जो है वो नॉर्थ की तरफ फेस कर रहा है, ठीक है। He turns 135 in the anti clockwise direction. देखिए ये होती है एंटी क्लॉकवाइज, ये होती है क्लॉकवाइज, ओके। तो एंटी क्लॉकवाइज में वो, ये मान लीजिए 90 डिग्री का एंगल हो गया, वो टर्न करता है 135, तो ये मैं 135 बना लेती हूँ। अभी वो कौन सी डायरेक्शन में आ गया है, वो कौन सी डायरेक्शन में, अगर ये ईस्ट था, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, साउथ है, अभी वो साउथ वेस्ट डायरेक्शन में आ गया है। लेकिन यहाँ तक क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन आगे भी है। And then 180 degree in the clockwise direction, यहाँ तक कितना था 135 डिग्री, तो अब वो वापस क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कितना कर रहा है 180, तो 135 तो चलो यहाँ तक हो गया वापस, लेकिन 135 के बाद 45 भी आएगा, यानी कि यहाँ तक, यहाँ तक वो जाएगा क्लॉकवाइज में। तो अभी वो बोल रहा है कि कौन सी डायरेक्शन में वो है, in which direction is he facing now, तो वो इस डायरेक्शन में फेस कर रहा है, तो ये क्या है आपका नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्ट आपका आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। एक बार फिर से बता देती हूँ। देखिए चलिए I hope ये क्लियर होगा, हो गया होगा, ये आप खुद देख लेना अभी एक बार। अगर नहीं समझ आया तो एक बार फिर से वीडियो को आप रिपीट करके देख सकते हैं। इन जितने भी एक दो मिनट है जिसमें मैंने ये क्वेश्चन एक्सप्लेन किया है उसमें आप इसको रिपीट करके देख सकते हैं। देखिए हमने क्या किया, एंगल वाला क्वेश्चन हमने किया, ओके। फिर हमने जो आपका सिंपल जो है रिप्लेस यानी कि साउथ को ईस्ट बना देते हैं, ईस्ट को नॉर्थ बना देते हैं, वो भी हमने किया है, उस पैटर्न का भी हमने किया है। और एक जो आपका नॉर्मल आता है इसमें डायरेक्शन सेंस, जिसमें आपको सिर्फ डायरेक्शंस गिवन होती है, वो भी हमने किया। अब हम एक और पैटर्न का क्वेश्चन करेंगे जो आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चलिए ये वाला पूछ ये वाला क्वेश्चन करते हैं हम लोग। इसमें क्या है, Madan is 40 metre south west of Bhuvan, ठीक है। एक सेकेंड, ये मान लीजिए भुवन है, ठीक है। क्या बोल रहा है, Madan is 40 metre south west. सबसे पहले तो भुवन की डायरेक्शंस बता दीजिए, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है और ये साउथ है। अब क्या बोल रहे हैं कि साउथ ईस्ट ऑफ भुवन, ये भू west of south west of Madan जो है that is he is, वो कहाँ पे है, 40 मीटर साउथ वेस्ट, यानी कि साउथ वेस्ट में है वो। कितने metre, 40 metre. Then Shyam is 40 metre south east of Bhuvan, और साउथ ईस्ट में कौन है, श्याम है, ठीक है, श्याम, यहाँ पे मदान है, ये भी 40 मीटर है, वो भी 40 मीटर है, ठीक। Shyam is in which direction of Madan, तो बोल रहा है कि श्याम जो है वो मदान की कौन सी डायरेक्शन में है, तो मदान का तो ये ईस्ट ही हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहेगा आपका, ईस्ट। समझ गए? I hope ये चीज़ भी समझ आ गई होगी। अब देखिए जो बाकी सारे क्वेश्चंस है, देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए दिए हैं, ये आप प्रैक्टिस कर कर सकते हैं, डायरेक्शन सेंस के रिलेटेड है ये सारे क्वेश्चंस, ठीक है। ये पॉसिबल नहीं है सारे क्वेश्चंस यहाँ पे एक्सप्लेन करना क्योंकि टाइम बहुत लिमिटेड है, तो इसलिए आपको ये प्रैक्टिस के लिए दिए हैं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक जो करेंगे that is Venn diagram, okay. अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक हमारा कौन सा रहने वाला है, ये है VENN DIAGRAM, और इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर मैं जे के पी एस आई की बात करूं, जो कि अभी री एग्ज़ाम हुआ था रिसेंटली, उसमें हमारे जो पेपर्स हुए थे अलग अलग सीरीज़ में हुए थे, तो उसमें बहुत सारे जो है क्वेश्चंस VENN DIAGRAM से आपको पूछे गए थे, ओके। फिगर्स आपको कैसे दिया जाता था, देखिए इसमें क्या होता है, आपको एक सेंटेंस दिया जाएगा, उसको आपको VENN DIAGRAM की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना होगा, इनको हम VENN DIAGRAM बोलते हैं। फिर आपको ऑप्शंस में फिगर्स दिए होंगे चार, और आपको बोला होगा इन चार फिगर्स में से कौन सा है जो फिट होता है। या आपको कैसे दिया होगा, या आपको फिगर दिया होगा, इस फिगर के बेसिस पे नीचे आपको क्वेश्चन दिया होगा।
ठीक है, चार ऑप्शंस दिए होंगे। इन चार ऑप्शंस में से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो इस फिगर के साथ मैच कर रहा है। चलिए जब हम करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, what will be the best diagram to show the relation between tie, shirt and pantaloon. देखिए पैंटलून क्या होता है, पैंटलून होता है कुछ ट्राउज़र टाइप ऑफ थिंग, ठीक है, ट्राउज़र्स मान लीजिए या पैंट्स मान लीजिए। अब ये बोल रहा है कि बताइए टी, टाई, शर्ट और पैंटलून में क्या रिलेशन है। देखिए अगर आप देखेंगे तो शर्ट हम पहनते हैं ऊपर, फिर नीचे पहनते हैं हम लोग ट्राउज़र्स, फिर हम एक टाई लगाते हैं, तो इनके बीच में कोई रिलेशन है नहीं, ये तीनों अलग अलग चीज़ें हैं। तो इसमें आपका ये फिगर जो है वो मैच करता है, ठीक है, क्योंकि तीनों चीज़ें जो है वो टाई भी अलग है, शर्ट भी अलग है, पैंटलून भी अलग है, इनका कोई भी रिलेशन नहीं है आपस में। वही इसने एक सैम्पल एग्जाम्पल में बोला है that tie, shirt and pantaloon are separate items entirely different from each other, वो पूरी तरीके से एक दूसरे से अलग है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगर करूँ वो करें हम तो VENN DIAGRAM में आपसे ये वाले क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, आपको फिगर दिया होता है और ये फिगर्स जो होती है बहुत ज़्यादा ओवरलैपिंग होती है, ठीक है, ताकि डिफ़िकल्ट हो जाए बच्चे के लिए ये सॉल्व करना। लेकिन चलिए आज हम इसको कर लेते हैं। यहाँ पे ये बता रहा है which part, एक सेकेंड एक सेकेंड, ये क्या बता रहा है, which part shows literate males who are doctors. हमें फाइंड करना है कि लिटरेट मेल्स कौन से हैं, प्लस वो डॉक्टर्स भी होने चाहिए। मतलब लिटरेट तो हैं ही, पढ़े लिखे तो हैं ही, लेकिन पढ़ लिख कर वो डॉक्टर बन गए हैं। हमें वो वाले फाइंड नहीं करने हैं जो पढ़ लिख कर कुछ नहीं बने, हमें वो फाइंड करना है जो पढ़ लिख कर डॉक्टर्स बन गए हैं, ठीक है। तो आप ऐसे देख सकते हैं इसको, पढ़ लिख कर डॉक्टर्स और सिर्फ और सिर्फ मेल्स, ठीक। सबसे पहले तो आप देख लीजिए लिटरेट, ठीक है, तो लिटरेट में ये तो आएगा नहीं क्योंकि ये सिर्फ लिटरेट है। अब जी को अगर मैं देखूँ तो ये सिर्फ लिटरेट और डॉक्टर है, क्योंकि ये किस में आ रहा है, ट्रायंगल में आ रहा है और ये सर्कल में आ रहा है। अब अगर मैं ई को देखूँ, ई को देखूँ तो वो सर्कल में भी आ रहा है, ट्रायंगल में भी आ रहा है और ये रेक्टेंगल में भी आ रहा है, ठीक है। तो ई मेरा आंसर हो सकता है। लेकिन एक बार एफ को भी चेक कर लेते हैं। एफ जो है वो आपका सर्कल में आ रहा है, यानी कि वो लिटरेट है और वो मेल है। लिटरेट है, लिटरेट है, मेल है, लेकिन वो डॉक्टर नहीं है, ठीक। तो मुझे क्या करना है फाइंड, मुझे करना है जो लिटरेट भी होगा, डॉक्टर भी होगा, मेल भी होगा। अब देखिए ई जो है वो आपका ट्रायंगल में भी आ रहा है, यानी ये डॉक्टर भी है, डॉक्टर तो है, ठीक है। उसके बाद सर्कल में भी आ रहा है, यानी कि लिटरेट भी है, ठीक है। उसके बाद ये मेल भी है, मेल वाले बॉक्स में भी आ रहा है, तो that means ये मेल भी है। तो लिटरेट मेल्स जो कि डॉक्टर्स हैं वो कौन है मेरा, वो मेरा ई बन जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या है, ई ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए इसने एक्सप्लेनेशन क्या दी है, To depict the required part of the figure should all of these diagrams that is E belong to all males doctors and that means क्या बोल रहा है कि ई जो है वो हर एक फिगर में आ रहा है। ई क्योंकि ये ट्रायंगल में भी आ रहा है, सर्कल में भी आ रहा है, रेक्टेंगल में भी आ रहा है, और that means ये मेल्स वाले में भी है, डॉक्टर में भी है, लिटरेट में भी है। तो तभी ये क्या है, डॉक्टर है, मेल भी है और लिटरेट भी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसी टाइप का है क्योंकि इसी फिगर पे दो क्वेश्चंस दिए हुए हैं इसने। ये बोल रहा है कि which part shows males who are neither doctor nor literate. अब हमें क्या करना है, अब देखिए हमें क्या करना है, हमें ऐसे मेल्स फाइंड करने हैं जो ना तो डॉक्टर्स हैं और ना ही लिटरेट हैं, यानी कि ना तो वो डी वाले बॉक्स में आने चाहिए ना तो वो एल वाले बॉक्स में आने चाहिए। तो डी वाला बॉक्स क्या है, ट्रायंगल। तो ट्रायंगल में जो भी है उनको कट कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि वो क्या है, वो नहीं है डॉक्टर्स, डॉक्टर्स वो नहीं है। उसके बाद वो लिटरेट भी नहीं है, ठीक है, तो वो लिटरेट भी नहीं है, तो लिटरेट में क्या है, ए है, तो वो भी गलत कर दीजिए। वो मेल्स हैं, मेल्स तो वो हैं, मेल्स वाले बॉक्स में आएंगे वो। That means सिर्फ एक ऐसा सी है, सिर्फ एक ऐसा सी है जो क्या है, वो मेल्स वाले बॉक्स में है, ना तो वो लिटरेट है क्योंकि वो लिटरेट में भी नहीं आ रहा है, ना तो वो डॉक्टर है क्योंकि वाले डॉक्टर वाले बॉक्स में भी नहीं आ रहा है। तो सी आपका ऐसा मेल है जो ना तो डॉक्टर है और ना ही लिटरेट है। ओके, तो सी आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आपका इस क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा। To depict the required part the figure should show only in males, सिर्फ मेल्स में आनी चाहिए, that is सी। तो C belongs to only males, C जो है वो सिर्फ और सिर्फ मेल्स वाले बॉक्स को बिलोंग करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन अभी कर लेते हैं, ठीक है। इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बहुत अलग अलग पैटर्न्स है, तो दो पैटर्न्स में यहाँ पे डिस्कस कर चुकी हूँ, अभी हम और एक पैटर्न डिस्कस करने जा रहे हैं। अब देखिए इसमें क्या है, Each question is based on the figure given below. देखिए आपको दिए गए हैं ये चार पांच क्वेश्चंस, ये पांच क्वेश्चंस दिए गए हैं और इन पांचों क्वेश्चंस को आंसर करना है on the basis of above four figures, जो कि मैंने आपको बताया था कि ऐसे भी आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिसमें आपको फिगर दिया होता है और फिर आपको इन क्वेश्चन में से उन फिगर्स को चूज़ करना होता है। देखिए अभी आप समझ जाएंगे जब हम करेंगे। Observe the diagram and answer the questions. अब देखिए ये एक डायग्राम है, ये एक डायग्राम है, ये एक है और ये एक है, ठीक है। अब आपसे पूछा गया है first question, vegetable, fruit and brinjal. देखिए वेजिटेबल, वेजिटेबल क्या है, सब्जी, और सब्जी के अंदर ही क्या आएगी, ब्रिंजल भी आएगी क्योंकि ब्रिंजल एक टाइप की सब्जी है, लेकिन फ्रूट जो है वो फ्रूट है, वो अलग से आएगा। तो इसका आपका ये बनेगा, फिर एक दूसरा गोला बनेगा और फिर अलग से और फिर अलग से एक क्या बनेगा, अलग से एक आपका फ्रूट बनेगा। ये वेजिटेबल है, वेजिटेबल के अंदर ही ब्रिंजल भी आएगा। तो आपका ये वाला फिगर जो है वो मैच करता है, तो आप क्या लिखेंगे, आंसर सी इसका हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब देखिए मून, सन और स्टार्स। देखिए सन जो है, सन क्या है, वो भी एक स्टार ही है, ठीक है, लेकिन मून जो है, मून is a satellite, ये है नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ, ठीक है, ये है नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ। तो हम क्या करेंगे, और फिर हमें दिया गया है स्टार्स, तो सारे जब स्टार्स होंगे, ठीक है, उसके अंदर सन भी एक स्टार है, सन भी तो एक स्टार है ना, तो सन को भी हम स्टार में रख सकते हैं। लेकिन उसके बाद अगर मैं मून की बात करूं, वो एक सैटेलाइट है जो कि अलग से आएगा। तो इस फिगर का आंसर भी आपका क्या आएगा, सी, क्योंकि इसका भी यही रिलेशन बन रहा है कि ये पूरा एक गोला स्टार का हो गया, इसमें सन भी आ सकता है, लेकिन जो मून है वो अलग से आएगा क्योंकि वो एक नेचुरल सैटेलाइट है। ओके, तो आपका इसका आंसर जो है ये वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, I hope ये समझ आ गई होगी चीज़। अब देखिए ऑनेस्ट, इंटेलिजेंट एंड पुअर। देखिए ऑनेस्टी, इंटेलिजेंसी और पुअर जो है आ, इंसान, उसमें कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि हो सकता है जो इंसान ऑनेस्ट है वो पुअर नहीं है, ठीक है, जो इंसान इंटेलिजेंट है वो पुअर नहीं है, पुअर इंसान भी इंटेलिजेंट हो सकता है, ठीक है, और इंटेलिजेंट इंसान भी पुअर हो सकता है, इंटेलिजेंट इंसान हो सकता है ऑनेस्ट नहीं भी हो सकता है। तो हम इसके बीच में कोई एक कंफर्म रिलेशन नहीं बता सकते। जैसे हमें पता है कि ब्रिंजल तो एक वेजिटेबल ही है, वैसे हमें नहीं पता कि जो इंटेलिजेंट इंसान होगा वो ऑनेस्ट भी होगा या वो पुअर भी होगा, हमें नहीं पता, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो एक क्लियर कट रिलेशन नहीं बनता है ऑनेस्ट, इंटेलिजेंट और पुअर का, ठीक है, ये क्वालिटीज़ वेरी करती हैं। तो इसका मैं क्या, इसका अलग अलग से तीनों गोले आएंगे क्योंकि इनका कोई भी रिलेशन नहीं है, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो आपका बी पार्ट जो है, बी पार्ट जो है उसमें आपके तीनों गोले अलग अलग हैं, तो आपका ये बी पार्ट आंसर हो जाएगा। किसका, इसका एट का, ठीक है। और एक मैं आपको बताना चाहती हूँ, और एक मैं बताना चाहती हूँ, देखिए इसका जो रिलेशन है, इसका जो रिलेशन वो आपका दूसरी तरीके से भी बन सकता है कि एक सेकेंड, जो ऑनेस्ट है वो पुअर भी है, और जो जो ऑनेस्ट और पुअर है वो इंटेलिज इंटेलिजेंट जो है वो ऑनेस्ट भी है पुअर भी है, समझ गए। मतलब देखिए जो इंसान ऑनेस्ट है वो पुअर भी हो सकता है, ठीक है, और जो इंसान इंटेलिजेंट है वो ऑनेस्ट भी हो सकता है पुअर भी हो सकता है, और दोनों एक साथ में भी हो सकता है, ऑनेस्ट और पुअर। यस, आप इसका ये रिलेशन ठीक करेंगे, ठीक है, इसका ये रिलेशन बनेगा। I am so sorry, ये वाला रिलेशन इसका नहीं बनेगा, क्योंकि क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो पुअर होते हैं लेकिन वो इंटेलिजेंट भी होते हैं और ऑनेस्ट भी होते हैं, और कुछ लोग जो ऑनेस्ट होते हैं वो इंटेलिजेंट भी होते हैं पुअर भी होते हैं। तो इसका आपका ये वाला रिलेशन बनेगा।
ठीक है, ये वाला रिलेशन बनेगा, ये वाला नहीं बनेगा। मैं एक बार फिर से खुद को करेक्ट करती हूँ, ये वाला नहीं बनेगा इसका, इसका ये वाला करेक्ट रिलेशन बनेगा। ठीक है, क्योंकि सारे पुअर भी इंटेलिजेंट हो सकता है, इंटेलिजेंट भी पुअर हो सकता है, इंटेलिजेंट ऑनेस्ट भी हो सकता है, ऑनेस्ट पुअर भी हो सकता है। ओके, तो आपका ये वाला ए पार्ट इसका आंसर बन जाएगा, इसका आंसर ए पार्ट बन जाएगा। अब देखिए कार, ट्रेन एंड ऑटोमोबाइल। देखिए ये ऑटोमोबाइल है, इसी में कार भी आएगा, इसी में ट्रेन भी आएगा। ठीक है, ठीक है, तो इसका आंसर आपका ये बनेगा। ठीक है, ये पूरा क्या है, ऑटोमोबाइल है, उसी में कार भी आता है और उसी में ट्रेन भी आता है। I hope clear हो गया होगा। तो डी ऑप्शन जो है वो फोर्थ का, फोर्थ का डी ऑप्शन रहेगा। ठीक, राइस, मस्टर्ड एंड बीटरूट। देखिए राइस अलग है, मस्टर्ड अलग है, बीटरूट अलग है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन जो है इसका बनेगा ये वाला ऑप्शन, इसका आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि राइस, मस्टर्ड और बीटरूट में कोई भी जो है मिलाव नहीं है, कोई भी सिमिलैरिटी नहीं है। ओके, I hope clear हो गया होगा। मैं एक बार फिर से आपको ये वाला क्वेश्चन बताना चाहूँगी, इंटेलिजेंट, ऑनेस्ट और पुअर वाला, इसमें आपका रिलेशन कौन सा आएगा, इसमें आपका ये वाला रिलेशन आएगा। क्यों? क्योंकि सिमिलैरिटी है, हो सकता है कि कॉमन चीज़ें हैं। देखिए, ठीक है, ये पुअर है, ये ऑनेस्ट है, ये इंटेलिजेंट है। अब जो इंटेलिजेंट वाला बंदा है वो ऑनेस्ट भी हो सकता है और वो पुअर भी हो सकता है, और एक साथ पे पुअर और इंटेलिजेंट, पुअर और ऑनेस्ट दोनों हो सकता है। ठीक है, तो इस हिसाब से आपका इसका आंसर ए बनेगा। चलिए, I hope आज का लेक्चर आपको क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, टिल then good bye.